रामनगर से एक दर्दनाक हाथसे का मामला सामने आया है बताया जा रहा है हाथसा डिगरी कॉलेज स्थित मार्ग पर हुआ जहां हाथसे में 5 लोग गंभी रूप से घायल हुए जानकारी के अनुसार हाथसे में शहर के नामी कारोबारी के बेटे कि ओडी कार दूसरे वाहन से जाकर तक्राई जहां सभी लोग गंभी रूप से घायल हो गए और सभी घायलों को अस्पताल में भरती करवाया गया जहां उनका इलाद चल रहा है दरसल घटना सुबर शनिवार की है दो बाइक सवार युवक अचानक गलत साइप पर आ गए तब ही सामने से आ रही कार की बाइक से जबरदस्त भिडंत हो गई वहीं इस हाथसे में दो की हालत बेहत गंभीर बताई जा रही है बताया जा रहा है कि हाथसा इतना भयानक था कि टकर लगने से बाइक में सवार दोनों युवक हवा में उच्छलते हुए सड़क पर जा गिरे जिसमें दोनों को गंभीर चोट आई है वहीं अन्यंतरितकार तीन लोगों से टकरा कर एक नाले में जागिरी जिससे उनके साथ उनके वाहनों को भी नुकसान पहुचा है